नमस्कार दोस्तों, Intraday Tech Mumbai में आपका कोटि कोटि बार बहुत बहुत स्वागत है। 2023 आने से पहले दोस्तों सिर्फ 1000 लगा दीजिए। जी दोस्तों, 2023 आने से पहले 1000 इस स्टॉक में, और सिर्फ एक ही स्टॉक दोस्तों। हमने कल बोला था कि आपको एक स्टॉक 1000 और एक साल के लिए फर्स्ट जनवरी 2023 इन्वेस्टमेंट 1000, स्टॉक शेयर एक, only one for one years investment 1000। कौन सा ऐसा स्टॉक है दोस्तों हमारे सॉफ्टवेयर पे आया जो mba_vk_singh ने आपको बताने के लिए कल बोला था, और आज इसलिए कि कल भी आपको मार्केट बंद है और संडे को भी बंद है, मंडे को खुलेगा उस दिन से लेकर, मतलब आप 31 दिसंबर से पहले ले लीजिए। कौन सा ये स्टॉक है? 1000, only 1000 investment for 1 year from first January 2023। आइए मैं बता दूं आपको, जितना भी मिले एक, इसलिए कि रिस्क हम उतना ही लेंगे जितना कि आपको लेना चाहिए दोस्तों। तो हम तो ले रहे हैं, आप भी ले सकते हैं इस स्टॉक को। और इसके पहले उसकी पूरी कुंडली बता दें दोस्तों। ये स्टॉक आपको डिविडेंड देता है साल में एक बार कम से कम जरूर जी, और ये रेलवे का सबसे बड़ा पेनी स्टॉक है और प्राइस इसका है चौबीस रुपया बीस पैसा हो गया दोस्तों। एक महीने में ग्यारह परसेंट का प्रॉफिट दिया है, एक करोड़ का ग्यारह, एक करोड़ ग्यारह लाख बना दिया एक महीने में, ग्यारह परसेंट से ज़्यादा का प्रॉफिट दिया। और मैं रोज़ बोलता था लगातार कि हर गिरावट में आपको खरीदारी इसका करना चाहिए। ये डिविडेंड दिया था 2022 में, और ये अब आपको फिर एक डिविडेंड देने वाला है। और इसकी न्यूज़ सबसे पहले Intraday Tech Mumbai mba_vk_singh आपको देंगे दोस्तों। उसके बाद इसकी सबसे बड़ा क्या है कि अभी जैसे ही ये जो अमेरिका और ताइवान का जो विवाद चल रहा है, यूक्रेन रसिया का ये सब युद्ध का जो न्यूज़ें आ रही हैं, इधर चाइना और उसके पड़ोसी जो देश है उनको हड़पने की कोशिश कर रहा है। इन सब की खबर के चलते इसकी इन्वेस्टमेंट और ये इन्वेस्टमेंट जो कम से कम इस स्टॉक में इन्वेस्टमेंट जिसने, इसलिए कि लंबे समय का ये घोड़ा है दोस्तों, पंद्रह साल से कम से कम अगर जिसने भी रखा, इसलिए कि इन्वेस्ट एक बार ये कंपनी इन्वेस्ट करती है जहाँ पे लंबे समय के लिए पंद्रह साल, दस साल, बीस साल, पच्चीस साल के लिए एग्रीमेंट करता है और इसके बाद इसीलिए वो डिविडेंड, इसलिए कि जो इन्वेस्टमेंट कर दिए वो पैसा कहीं और लगता है। पूरे इसकी कंक्लूजन निष्कर्ष हम बता देते हैं दोस्तों। ये स्टॉक इस, इस कंपनी का काम क्या है। ये कंपनी फाइनेंस करती है इंफ्रास्ट्रक्चर में रेलवे का, और ये रेलवे का एनबीएफसी का बहुत बड़ा स्टॉक है। इसकी आईपीओ आई थी 2021 में जनवरी में। अब ये जनवरी में लगभग दो साल हो जाएगा और ये दो साल में कम से कम तीन चार बार तो डिविडेंड दे चुका है दोस्तों। जी हाँ, और फिर आपको एक डिविडेंड देने वाला है और डिविडेंड मिलने के बाद इसकी प्राइस छब्बीस रुपया पचास पैसा का जो स्टॉक था अभी चौबीस रुपया चालीस पैसा का या पचास पैसा का स्टॉक है। और ये एक दो रुपया चालीस पैसा का आपको प्रॉफिट दिया एक महीने में। और इसका नाम है दोस्तों Indian Railway Finance Corporation. सिर्फ एक हज़ार एक साल के लिए और लगा दीजिए, अगर पहले से लिए हैं तो और लीजिए, हर गिरावट में इसको खरीदते रहिए। हम तो इसको 25 साल के लिए फिक्स कर दिए दोस्तों, 25 साल तक इसको लेते रहना है, हमें कोई प्राइस से नहीं मतलब है। और ऐसे स्टॉक प्राइस नहीं बढ़ते दोस्तों। आपको डिविडेंड आज एक रुपया दे रहा है, कल दो रुपया देगा, कल पाँच रुपया देगा और प्राइस भी बढ़ते रहेगा। और जब भी डिविडेंड देने को रहता है दोस्तों उसकी प्राइस बढ़ेगी, क्योंकि आप प्राइस या तो दोनों तरफ से आप प्रॉफिट कमाइए, आप प्राइस बढ़ रहा है तो या तो उसको बेचिए। अगर प्राइस में नए नए लोग क्या करते हैं, डिविडेंड के लालच में खरीदते हैं, तो खरीदने के लिए उसको उतना पे करना पड़ेगा, उसको भुगतान ज़्यादा पैसे देकर खरीदना पड़ेगा। इसीलिए प्राइस जब भी डिविडेंड देने को होता है किसी भी कंपनी का तो प्राइस ऊपर बढ़ता है दोस्तों। तो आप किस्मत वाले हैं जो आपको बीस रुपया अस्सी पैसा में जो खरीदे, जो इक्कीस में खरीदे हैं, जो बाईस में खरीदे हैं, जो तेईस में खरीदे हैं, जो चौबीस में भी खरीदे हैं, उनके लिए बहुत बढ़िया है और अच्छा स्टॉक है दोस्तों। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। हर गिरावट में खरीदिए और एक तारीख को जरूर लीजिएगा दोस्तों। उसके बाद मैं क्यों बोल रहा हूँ कि 2023 में एक जनवरी को IRFC जरूर लीजिएगा, जरूर लीजिएगा, जरूर लीजिएगा दोस्तों। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।